राजसान में लोकसभा चुनाओं जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं वैसे में नेता और प्रत्याशियों को जनसाभाओं में कुछ भी बोलने से गुरेज नहीं हो रहा है ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसमें नामंकन से पहले जोद्पूर लोकसभा से भाजपर प्रत्याशी वर्यंद सिंग शेखावत फोकरन की सभा को संबोधित कर रहे हैं और प्रशासन को आड़े हाथो लेते हुए वीडियो में कह रहे हैं कि जब मैंने नामंकन दाखिल किया ही नहीं तो उससे पहले सरकारी अधिकारी मेरे चुनावी खर्चे की डायरी कैसे शुरू कर सकते हैं शेखावत ने अधिकारी को कहा कि आप कानून पड़े हैं इसलिए मुझे नोटिस दिया लेकिन है कोई आखरी चुनाव नहीं है आगे भी चुनाव होने है और मेरी आखों में वो सब लोग हैं जो गलत काम कर रहे हैं हमारी सरकार आई तो मैं उनको उल्टा लटका दूँगा इस पर कॉंग्रेस कर प्रदेश प्रवक्ता आजवे त्रिवेदी ने कहा यहां जब भाजपा सरकार थी तब कोई विकास नहीं हुआ इसलिए इस बार जनता इनको कोई मौका नहीं देने वाली है इनका हैंकार इतना बढ़ गया है कि किसी को भी धंकाने से नहीं चूक रहे हैं अब यह जो हमारे प्रत्याशी हैं बारती जनता पार्टी से उन्होंने एक सभा में यह कहा है कि अधिकारियों को में उल्टा लटका दूँगा उनके जन्दपत्री में तयार बढ़ा हूँ जो लंबे समय से हम लोग बात कहते हैं कि इनका लोग तंत्र पे विश्वास ही नहीं है जो डिक्टेटर्शिप और तानाशाही इनके रग रग में वसी है उसी का परीचे इस सभा में आज उन्होंने दिया है लोग तंत्र में इस तरह की बाते करना बेमानी है और मैं एक हास्यासपत सा उनका वक्तवे में मानता हूं इस आशे से कि वो अपनी सरकार में जब बिल्कुल अवस्त और कुछ भी काम कर बार पाने में या कर पाने में सक्षम नहीं तब तो उन्होंने वक्तवे जारी नहीं किया पहले तो अपनी सरकार में जो अधिकारी थे उनके अपने executives के लिए नी